हेलो एवरीवन, जय श्री महाकाल आप सभी लोगों को and welcome to my channel. तो आज की रेसिपी जो है एक करी रेसिपी है, एक bhurji recipe है, जो ये bhurji बनने वाली है Corn से, यानी कि भुट्टे से बनेगी ये bhurji. और यकीन मानिए बहुत ज़्यादा टेस्टी बनती है और आप इसको कैसे भी खा सकते हो और तुरंत जो है झटपट बन के तैयार हो जाने वाली है और ज़्यादा कुछ तामझाम करने की ज़रूरत भी नहीं है इसके लिए तो, ठीक है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। तो यहाँ पे एक कढ़ाई लेनी है, कढ़ाई में डालना है थोड़ा सा तेल। आप लोग ना आधा तेल आधा बटर का भी यूज़ कर सकते हैं या फिर आप लोग पूरा बटर का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। और फिर इसमें डाल देना है थोड़ा सा सरसों, थोड़ा सा जीरा और एक दो लहसुन जो है बारीक चॉप करके डाल देंगे, अदरक थोड़ा सा चॉप करके डाल देंगे और हरी मिर्ची डाल देंगे। आप लोग हरी मिर्ची जो है अपने हिसाब से ले सकते हैं क्योंकि बाद में हम इसमें मिर्ची पाउडर भी ऐड करेंगे तो उसके हिसाब से जो है हरी मिर्ची यहाँ पर डालना है। तो मैंने यहाँ पर एक आधी वाली जो हरी मिर्ची होती है मैंने उसका यहाँ पर यूज़ किया है और इन सबको बहुत अच्छे से ना पहले ही पका लेना है और फिर उसके बाद हम इसमें ऐड कर देंगे प्याज। तो प्याज जो है यहाँ पर लंबे लंबे स्लाइसेस में कट कर लेने हैं और प्याज कट करने के बाद उसको ना हाथ से थोड़ा सा मैश कर देंगे तो उसकी एक एक लेयर जो है वो अलग हो जाएगी, निकल जाएगी। तो प्याज यहाँ पे जो मीडियम साइज़ के मैंने दो प्याज यहाँ पर लिए हैं मैंने और साथ ही अभी मैं इसमें ऐड कर रही हूँ पत्ता गोभी। तो आप यहाँ पर अगर पत्ता गोभी है तो आप इसमें पत्ता गोभी का यूज़ करेंगे। पत्ता गोभी बहुत ज़्यादा नहीं डालना है, सिर्फ थोड़ा सा डालना है। अगर पत्ता गोभी नहीं है और घर में जो है शिमला मिर्च रखी है तो आप पत्ता गोभी की जगह जो है शिमला मिर्च का भी यूज़ कर सकते हैं। दोनों ही डालें या फिर दोनों में इसको एक डालें तो भी चलेगा, ठीक है। तो इसको जो है ना सबको जो है बहुत अच्छे से भून लेना है, थोड़ा सा जो है सॉफ्ट कर लेना है और इसको ऐसे ना ढक के पकाएंगे तो कैसे ना बहुत ज़्यादा जल्दी जो है ये सॉफ्ट हो जाएगा। तो अभी हम आगे बढ़ते हैं Corn की तरफ, तो उसको पकने देते हैं। तो यहाँ पे मैंने एक कटोरी के लगभग जो है Corn लिया है और ये Corn जो है मैं फ्रोज़न वाले यूज़ कर रही हूँ। और ये ऑलरेडी जो बॉयल वाले होते हैं ना, ये ऑलरेडी बॉइल्ड है ये। तो अगर आप लोग जो मार्केट में अवेलेबल होता है और जो भुट्टे से निकाला जाता है अगर वो यूज़ कर रहे हैं तो उसको ना पूरा हंड्रेड परसेंट तक जो है उसको पानी में बॉईल करके नमक डाल के पानी में जो है उबाल लेंगे। ऐसा नहीं कि उसको आधा अधूरा ही पानी में उबालना है, ऐसा कुछ भी नहीं करना है, ठीक है। उसको बहुत अच्छे से पानी में जो है उबाल लेना है ताकि वो हाथ से ऐसे दबाए तो वो इजीली दब जाना चाहिए, तो ही आप लोग उसको जो है मिक्सर में पीसेंगे, ठीक है। तो पीस लेना है, बिना पानी के ही पीसना है, हाँ। और इसमें मैं थोड़ा सा यहाँ पर जो है नमक का यूज़ कर रही हूँ और जिससे कि थोड़े से बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाएंगे ये। तो यहाँ पर ना उसको जो Corn है हमारा वो हमको ना थोड़ा सा दरदरा पीसना है, मतलब प्लस मोड में ऐसे चला चला के पीसना है।
एक ही बारी से जो है मिक्सर पूरा नहीं चला देना है, रुक रुक के पीसेंगे तो वो थोड़ा सा दरदरा पिसा जाएगा। और उसमें जो है एक से मतलब कि आधे Corn जो है, थोड़े से Corn वो खड़े ही होने चाहिए। पूरा एकदम पेस्ट नहीं बना देना है मतलब कि दरदरा पीसना है, ठीक। तो फिर यहाँ पे लेना है दही। दही आप लोग एकदम फ्रेश दही यूज़ करेंगे, खट्टी दही नहीं लेना है, थोड़ा बहुत खट्टा चलेगा, बहुत ज़्यादा खट्टा नहीं लेना है। और इसमें डाल देना है थोड़ा सा मिर्ची पाउडर, तीखा आप लोग अपने हिसाब से रख सकते हैं। मिर्ची पाउडर डालना है, हल्दी पाउडर और थोड़ा सा जो है यहाँ पर हम गरम मसाला डालेंगे। और इसको बिना पानी मिलाए ही इसको बहुत अच्छे से मिक्स कर लेना है, ठीक है। एक नॉर्मल से हम लोग जो घोल बनाएंगे, एक भी लम्स वगैरह नहीं होने चाहिए। बहुत ही ना प्लेन और सिंपल सी इजी सी मैं आपको Corn bhurji की रेसिपी बता रही हूँ। आप लोग कभी बना के देखिएगा, इतनी ज़्यादा टेस्टी लगती है। आप लोग रोटी, चावल, पराठा, नान और भाकरी सबके साथ आप लोग ये खा सकते हैं। बहुत ही प्लेन और सिंपल सी रेसिपी और झट से बन जाती है और सबको ना पसंद भी आएगी। कभी नहीं बनाया है सो प्लीज़ एक बार ट्राई ज़रूर करिएगा। तो इसको करना क्या है, सब कुछ को सारे हमने जो पहले डाले थे वेजिटेबल्स उनको अच्छे से फ्राई कर लेना है। करने के बाद हमारा जो घी वाला था मसाला, जो हमारा दही वाला मसाला था, उसको उसमें ऐड कर देना है। और ऐड करने के बाद बहुत अच्छे से इसको भी जो है मिक्स कर लेंगे। अभी यहाँ पर जो है पानी का यूज़ नहीं करना है, क्योंकि अगर पानी की ज़रूरत बाद में आप लोगों को लग रही है, मसाले जो है कढ़ाई में लग रहे हैं, चिपक रहे हैं, तो आप लोग जो है इसमें पानी का यूज़ कर सकते हैं, पानी डाल सकते हैं। मसाले को ना बहुत अच्छे से जो है हमने भून लेना है, क्योंकि हम Corn डालने के बाद जो है बहुत ज़्यादा टाइम तक इसको भूनेंगे नहीं, सो इसीलिए। तो यहाँ पर Corn जो है हमने दरदरा पीस के रखा है, तो आप लोग जो है मैंने Corn पीसा हुआ है तो आप लोग उसका जो टेक्सचर है वो देख ही सकते हो। बहुत ज़्यादा मैंने पतला एकदम पेस्ट उसका नहीं बनाया, थोड़ा दरदरा पीसना है। अगर आप लोग ने अगर ज़्यादा ही पतला पीस दिए हो, कभी-कभी ऐसा होता है ना, ज़्यादा पतला हो जाता है, तो उसमें ना आप थोड़ा सा जो Corn है, जो सगा वाला Corn है, वो आप लोग एक मुट्ठी के लगभग जो है उसमें डाल सकते हैं, तो वो बराबर हो जाएगा। तो इसको ना अच्छे से चला लेना है, मिक्स कर लेना है बहुत अच्छे से, और इसको ढक ढक के जो है थोड़ी थोड़ी देर से हमने चलाते रहना है, वापस से ढकना है, फिर चलाना है, वापस से ढकना है। तो ऐसा सेम प्रोसेस हम लोग जब तक कि ये जो Corn है, अभी देखो Corn ऐसे अलग-अलग लग रहे हैं, जब ये बहुत अच्छे से पक जाएगा, थोड़ी देर कुक हो जाएगा, तो ये बहुत अच्छे से मसालों में मिक्स हो जाएगा ये।
तो अच्छे से इसको चला दें। आप लोग ना इसका जो आप लोग इसको थोड़ी सी ना ग्रेवी में भी रख सकते हो, सेमी ग्रेवी रख सकते हो और एकदम ना चाहे तो आप लोग इसको जो है वो सूखा भी बना सकते हैं। तो यहाँ पर जो है मैंने ढक के पका लिया है। तो मैं इतनी ही ग्रेवी जो है इसमें रख रही हूँ। मैं बहुत ज़्यादा मैं इसमें ग्रेवी नहीं रख रही हूँ क्योंकि हमने अभी ये तुरंत खाना है। अगर आप लोग आधे से एक घंटे बाद खा रहे हैं तो इसमें तो है थोड़ा सा ना एक कप के लगभग, आधी कटोरी के लगभग जो है इसमें आप लोग पानी का यूज़ कर सकते हैं। लेकिन हाँ, पानी डालने के बाद इसको हाई फ्लेम पे ज़रूर एक बार पकाएं, जिससे कि Corn जो है पानी में, मसालों में और भी वेजिटेबल्स में बहुत अच्छे से वो मिक्स हो जाना चाहिए। ऊपर से मैंने एक इसमें डाल दिया है, एक से दो जो है हरी मिर्ची डाल रही हूँ। तो ये हरी मिर्ची जो है ऐसे ही डाल रही हूँ थोड़ा सजावट के लिए, अच्छा दिखने के लिए। और ये जो है ये तीखा नहीं है हरी मिर्च, तो आपकी मर्ज़ी है डालें या तो फिर ना डालें। गेस्ट वगैरह को अगर कोई आए घर में तो आप उसको जो है थोड़ा सा ऐसे डेकोरेट करके सर्व कर सकते हैं। बहुत ही प्लेन और सिंपल सी रेसिपी है। अभी जो है मार्केट में भुट्टे अवेलेबल है, Corn अवेलेबल है, आप लोग कोई भी Corn का यूज़ करके जो है ये बना सकते हैं। ये ध्यान रखना, लेकिन जो बहुत जठर वाला आते हैं, बहुत ज़्यादा मोटे मोटे दाने आते हैं, तो वो वाला यूज़ नहीं करना है, क्योंकि वो जो है पकने में टाइम लगेगा और वो उसका टेस्ट भी सही नहीं लगेगा और वो खाने में भी सही नहीं लगेगा। तो आप ये जो सॉफ्ट वाले भुट्टे आते हैं ना, ऐसे हाथ से दबाने से जो है एकदम से दब जाते हैं, जो बेबी Corn वगैरह होते हैं, तो आप ये जो है उसका बना सकते हैं। आप इसको कैसे भी खा सकते हैं, कभी भी खा सकते हैं। अगर गरम गरम खाएंगे ना, अगर आप लोग दो रोटी खा रहे हैं ना, तो आप लोग पाँच रोटी ना पक्का खाने वाले हैं ये बनाने के बाद। अगर आप ये Corn bhurji बनाने की सोच रहे हो तो आप ना वो गोल गोल वाले प्याज काट लेना, उसके ऊपर नमक और थोड़ा सा नींबू डाल के खाओगे तो बहुत ज़्यादा टेस्टी लगेगा, बहुत ज़्यादा स्वाद लगेगा। आप लोग एक बार ज़रूर ट्राई करके देखिएगा। अगर वीडियो अच्छी लगी सो प्लीज़ करना है मेरे चैनल को सब्सक्राइब। Bye bye.